सो यस वेलकम टू इलेटकल डिपार्टमेंट डिफेंस रिसर्च एंड डिवलप्मेंट आर्मनाजेशन डियार्डियो के तरफ से रिक्रिमेंट निकल कर आ रही है आप चलते है वेकैंसी के मेंन नोटिफिकेशन पर आप देख सकते हैं यह वैज्चनीसियन की तरफ से निकल अगया है तो यह opportunity आपके लिए है यहाँ पर देख सकते हैं graduate apprenticeship के लिए total 15 vacancies है technician diploma apprenticeship के लिए 10 vacancies है और ITI के यहाँ पर 65 vacancies निकाली गई है graduate apprenticeship की बात करें अगर आपने graduation अपना complete किया है mechanical engineering में electrical engineering में electrical and electronics electronics and communication engineering में या फिर computer science and engineering में तो आप इसमें apply कर सकते हैं technician apprenticeship की बात करें तो अगर आपने डिप्लोमा complete किया है mechanical engineering electrical engineering electrical and electronics electronics and communication electronics engineering में तो आप इसमें apply कर सकते हैं trade apprenticeship की बात करें अगर आपने अपना complete किया है फिटर ट्रेड में electrician electronic mechanic turner COPPA और फिर mechanics में तो आप इसमें apply कर सकते हैं ITA वालो के लिए काफी अच्छा number of vacancies निकाला गया है इस stipend की बात कर ले तो DRDO में minimum graduate apprenticeship के लिए 9000 और technician apprenticeship लिए 8000 और trade apprenticeship के लिए 7000 पर मत आपको stipend देखने को मिलता है अब बात कर लेते हैं इसमें कुछ important date का तो अभी ये वेकेंसी जारी किया गया है आज की date में तो आज से 15 दिन तक आप इसमें apply कर सकते हैं last date जो होगा आज से 15 दिन बाद इसमें ये वेकेंसी जो होगा वो close हो जाएगा तो रूल के गार्डिंग आपको एज में relaxation देखने को मिल जाएगा और जो भी candidate इसमें select होंगे सारा process आपको email के थो होगा तो जब भी आप form को apply करें तो अपना email id सही सही डालें टेक है डिप्लोमा और graduate apprenticeship के लिए ने टीस पोर्टब रेजिस्टेशन होना अनिवार है नहीं तो आपके form को reject कर दिये जाएगा और आईटाई apprenticeship के लिए ने पीस पोर्टब रेजिस्टेशन होना अनिवार है कौन कौन से year के pass out candidate apply कर सकते हैं तो अगर आपने डिप्लोमा बीटेग या आईटाई complete के है 2021 में 22 में या फिर 23 में तो आप इसमें apply कर सकते हैं अगर आपने पहले कभी apprenticeship या one year का आपके पास experience है तो आप इसमें apply नहीं कर पाएंगे जो आपका apprenticeship का training period होगा वो one year का apprenticeship training period होगा जो आपका training location की बात करें तो ASL में DRDO का DRDO office है वहाँ पर तो ASL हैदराबाद में आपको training देखने को मिल जाएगा वहाँ पर आपको जाना होगा ठीक है इसके बाद यहाँ पर देख सकते है एक form दिया गया है अब apply कैसे करना है इसके बारे बात कर लेते हैं यहाँ पर एक form यहाँ पर फिन कोड दिया गया इस एड्रेस पर आपको अपना जो अप्ली केसान है वो सेंड करना है और आपको लिखना है application for apprenticeship training at ASL तो कुछ इस प्रकार से आपको इसमें apply करना है apply online नहीं होगा comment में आप लोगी मत कहिएगा link आपने नहीं दिया तो यह apply करने का process जो है व